कहते हैं नमाज छुड़ाने गए थे और रोजे गले पड़े। पाकिस्तान के साथ एससीओ मीटिंग में रूस ने कुछ ऐसा ही करा था। रूस ने बड़ी फटकार लगाई थी। आखिर किस बात के लिए फटकार लगाई थी? तो वहीं इजराइल और भारत ने मिडिल ईस्ट में मुस्लिम देशों के साथ किया कुछ ऐसा जो पाकिस्तान, तुर्की और ईरान के लिए गले की हड्डी बन गया है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत का कश्मीर से कितना पुराना रिश्ता है वह आप ऐसे जाने कि ऋषि कश्यप के नाम पर कश्मीर का नाम पड़ा, लेकिन पाकिस्तान बंटवारे के बाद से ही कश्मीर को हड़पने के चक्कर में लगा रहता है और आज तक उसकी मंशा तो पूरी नहीं हुई, लेकिन वह इसका रट्टा जरूर मारता है। बात दरअसल यह है कि पाकिस्तान में अगर अपनी राजनीति को जिंदा रखना है वहाँ के नेताओं को, तो कश्मीर ही एक मुद्दा है। बाकी तो पाकिस्तान की आम जनता के लिए वहाँ के नेताओं ने या वहाँ के जनरलों ने या वहाँ की आर्मी के बड़े-बड़े अधिकारियों ने कुछ करा तो है नहीं। अर्थव्यवस्था गधे पर बेचकर चल रही है, चाहे 1947-48 की लड़ाई हो या 1965 की लड़ाई हो, हर जगह मुंह की खानी पड़ी है। इन सब के बावजूद एक ही रट्टा कश्मीर कश्मीर लगाकर रखा हुआ है हर जगह पे, और ये चीज एससीओ मीटिंग में भी देखने को मिली। कश्मीर पाकिस्तान के लिए एक टॉनिक जैसा है, जिसके बल पर कई दशकों तक पाकिस्तान के आकाओं को रोजी रोटी का जुगाड़ होता है। लेकिन अब स्थिति ऐसी हो गई है कि पाकिस्तान कश्मीर का राग जहां भी छेड़ता है वहां उसे दुलत्ती पड़ जाती है। हाल ही में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों के बीच मॉस्को में बैठक हुई थी, जिसके लिए भारत के विदेश मंत्री जयशंकर भी मॉस्को गए थे। एससीओ के सदस्य होने के नाते पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी भी पधारे थे, लेकिन आदत के विपरीत शाह महमूद कुरैशी ने एक बार फिर अपने संबोधनों में कहीं कश्मीर का जिक्र नहीं किया। इसके दो बड़े कारण हैं, पाकिस्तान का कड़वा अनुभव और रूस का कड़ा रुख। जब से अनुच्छेद 370 खत्म हुआ है तब से ऐसा कोई मंच नहीं है जहां पाकिस्तान ने कश्मीर का मुद्दा उठाने का प्रयास न किया हो। अपने आका चीन के कंधे पर बंदूक रखते हुए पाकिस्तान ने यूएन सुरक्षा परिषद में भी इस मुद्दे के जरिए भारत को घेरने की कोशिश करी, लेकिन वो भी काम नहीं आया। अब एससीओ की बैठक में पाकिस्तान जब ऐसा करना चाह रहा था तो रूस ने अपना बड़ा ही कड़ा रुख दिखाया, जिसके बाद पाकिस्तान को अपने कदम पीछे हटाने पड़े। रूस बिल्कुल नहीं चाहता था कि ऐसा कुछ भी हो जिससे एससीओ के सम्मेलन में कोई बाधा आए या फिर रूस के दोस्त भारत को कोई आपत्ति हो।
इसके बारे में रूसी दूतावास ने साफ-साफ अपने आदेश दिया हुआ था कि एससीओ में ऐसी कोई भी बात नहीं उठेगी जो एक द्विपक्षीय मुद्दा हो और जिसका एससीओ के उद्देश्य से कोई संबंध नहीं हो। ऐसे में रूस ने चीन के दम पर उछाल भर रहे पाकिस्तान को उसकी औकात भी बताई और साथ ही साथ हथियारों की डिलीवरी मना करने के निर्णय के बाद एक और झटका भी दे दिया। वैसे पाकिस्तान की हालत इस समय बहुत खराब है। एक और भारत और अफगानिस्तान उसके आतंकी मंसूबों पर हर दिन पानी फेर रहे हैं, तो दूसरी तरफ भारत को हर प्रकार से पूरी दुनिया में समर्थन मिल रहा है। और अब तो बहुत ज्यादा संभावना हो गई है कि एफएटीएफ में ब्लैकलिस्ट हो जाएगा पाकिस्तान। इसलिए अब पाकिस्तान कश्मीर राग इन मंचों पर उठाना बंद करेगा, क्योंकि उसे पता है कि अगर वह ऐसा करेगा तो उसकी मुसीबतें कम नहीं होने वाली है, बल्कि और भी ज्यादा बढ़ने वाली हैं। वहीं जहां एक तरफ रूस ने एससीओ की मीटिंग में पाकिस्तान को ठोंक दिया, तो वहीं दूसरी तरफ इजराइल ने भी अब पाकिस्तान को ठोकना शुरू कर दिया है। दुनिया बदल रही है, सोच बदल रही है, लेकिन कुछ ऐसे मुस्लिम देश अभी भी हैं जिनकी सोच वहीं की वहीं है। वही कट्टरपंथी सोच और वही संकीर्ण सोच जो उनके लिए समस्या तो बनी रहा है, उनकी जनता के लिए भी समस्या बन रहा है। वैसे राजनीति में कहा जाता है कि जब आप अपने दुश्मन से नहीं सक सको तो उससे दोस्ती कर लो। इजराइल छोटा सा देश होते हुए भी छह दिन में छह देशों को युद्ध में हरा देता है। इतनी ताकत हो गई है कि अब बड़े देश भी इजराइल के साथ दोस्ती भरा रिश्ता रखना चाहते हैं। एक समय था जब उम्मा के नाम पर यूएई, सऊदी अरब, ईरान जैसे कई इस्लामिक देशों ने इजराइल के ऊपर सीधे हमला कर दिया था और कभी भी इजराइल को मान्यता नहीं दी थी। लेकिन अब इजराइल के बढ़ते हुए रसूख को देखते हुए इनमें से कई बड़े दिग्गज देश इजराइल के साथ दोस्ती को आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही साथ सिर्फ इजराइल ही नहीं, भारत भी वह देश है जिसके प्रति मुस्लिम देशों का रुख बदल चुका है। यह देख ईरान, तुर्की और पाकिस्तान, इनकी तो नींद उड़ गई है। हाल ही में यूएई ने इजराइल के साथ फिलिस्तीन मुद्दे को एक तरफ करके शांति समझौता कर लिया। सऊदी अरब के बारे में यह कहा जाता है कि अंदर खाने इजराइल और सऊदी अरब में रिश्ते भी बहुत अच्छे हैं और वह कुछ दिनों में वह भी सामने आकर इजराइल के साथ शांति समझौता कर सकता है। लेकिन अब एक और बड़ा झटका बहरीन ने दे दिया है तुर्की, ईरान और पाकिस्तान की गठबंधन को, और उसने भी शांति समझौते के लिए हाँ बोल दिया है। मिडिल ईस्ट के अधिकतर मुस्लिम देश इजराइल के साथ शांति समझौते की तरफ बढ़ रहे हैं। यह खबर तो पहले से ही आ रही थी और अब इस पे बहरीन के बाद मोहर भी लग गया है। जहां तक भारत की बात करें तो बहरीन और यूएई दोनों देशों ने भारत के प्रधानमंत्री मोदी को अपने देश का सर्वोच्च सम्मान देकर यह साबित कर दिया कि वे भारत की तरफ हैं और पाकिस्तान के बार-बार कश्मीर मुद्दे को उठाने की कोशिश को भी नकार दिया। हाल ही में सऊदी अरब ने भी शाह महमूद कुरैशी को कश्मीर मुद्दे में लताड़ लगाई थी, लेकिन हर समय ऐसा नहीं रहता है। एक समय ऐसा था जब यही देश कश्मीर और फलस्तीन के मुद्दे पर इजराइल और भारत को घेरा करते थे, लेकिन अब ये देश अपनी कट्टरपंथी सोच से बाहर निकल रहे हैं। इजराइल और भारत दोनों के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जो अभी भी वहीं अटके हुए हैं, जैसे कि ईरान, तुर्की और पाकिस्तान। वैसे जिस कट्टरपंथी सोच को ये आधार बनाकर अपने अपने देशों में राज कर रहे हैं कि ये मुस्लिमों के बड़े हिमायती हैं, उनका मुस्लिमों का हिमायती होना उस वक्त कहाँ चला जाता है जब चीन में उइगर मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा होता है। वहाँ तो मस्जिदों को तोड़कर बार, रेस्टोरेंट, यहाँ तक कि शौचालय भी बनाए जा रहे हैं। तब इनका सोच कहाँ चला जाता है? तब तो इनके मुंह से एक शब्द भी नहीं निकलता है। इन देशों की जनता को भी यह समझना होगा कि इनके नेता सिर्फ अपने फायदे के लिए ऐसा कर रहे हैं। आपको क्या लगता है, पाकिस्तान की गिरती हुई अर्थव्यवस्था और दुनिया में गिरता हुआ स्तर, उसे कभी भारत के समान आदर मिलेगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं।